स्वामी जी, कल आपने योग निद्रा के बारे में चर्चा की थी और उसके विषय में आज बताने को कहा था, तो आप उसके फायदे और उससे होने वाले नुकसान और उनसे कैसे बचा जाए, आप आज उसके ऊपर कुछ बताएँ।
ठीक है, देखो, जैसा मैंने तुमसे कहा कि योग-निद्रा एक तरीका है कि किस तरीके से हम अपने आप को ऐसी अवस्था में ले जा सकें कि ना उसमें चेत आदमी चेतन हो, ना अचेतन हो, अवचेतन में ठहर पाए। इससे ही फायदे होते हैं सारे। सबसे पहली बात उसके फायदे जान लो। फायदे, जैसे ही अवचेतन में आप रुकते हैं तो आप एक तरीके से ऐसी हालत होती है कि ना आपका दिमाग इंद्रियों के कंट्रोल में है, ना आपका दिमाग किसी सम्मोहनविद के कंट्रोल में है, और ना ही आपका दिमाग कोई और तरीके के म्यूजिक या इन सब चीज़ों में फंसा हुआ। जैसे कि योग-निद्रा के प्रयोगों में लोग स्लीपिंग थेरेपी चला रहे हैं, लोगों को सुला रहे हैं, बस म्यूजिक चला दिया अच्छा सा, लोग सो गए। वो भी एक हिप्नोटिज्म है। अगर आप किसी भी म्यूजिक से सम्मोहित हो जाते हैं तो वो भी कहीं ना कहीं रुकाव है। चेतना उसमें सुनने का काम करती रहती है, वो कर्म चलता रहता है। कान की इंद्रिय अगर सक्रिय रहे तो कर्म चलता रहता है। तो कर्म चलते चलते आप उसमें प्रवेश नहीं कर सकते, कर्म त्याग देना पड़ेगा, कर्म बिल्कुल त्याग ही जाएगा, तभी आप उसमें जागे जाके प्रवेश कर सकते हैं। तो जब जागे जाके प्रवेश करते हैं तो जब आपकी चेतना जगती है तो धीरे धीरे जिस प्रकार आप एंटीवायरस जब डालते हैं अपनी बॉडी में या लैपटॉप में, तो एंटीवायरस आपके चित्त में जो जो वायरस लगे हैं, जो जो चीज़ें आपको नुकसान पहुंचा रही हैं, उन सारी चीज़ों को हटा के फेंकता है। उसी तरीके से जैसे ही आप में योग-निद्रा के माध्यम से जागरण आरंभ होगा, ऐसी अवस्था में आपकी चेतना जब जगेगी तो सबसे पहले आपकी ज़िंदगी में जो जो चीज़ें एंटीवायरस का काम कर रही हैं वो अपने आप ही, आपको खुद नहीं मालूम चलेगा, डिलीट होना शुरू हो जाएगी। अब कौन-कौन सी चीज़ें परेशान करती हैं? धर्म के मार्ग पे संदेह परेशान करते हैं, धर्म के मार्ग पे डिवाइडिंग माइंड बहुत ज़्यादा होता है, वो परेशान करता है। धर्म की राह पे आपके अंदर कई प्रकार की धारणाएं, या फिर आपके असली जीवन में हुए तो आप स्वभाव से आर्टिस्ट बनने को थे, लेकिन फिर आप इंजीनियरिंग करने लगे, तो योग-निद्रा में अगर आपकी चेतना जागृत होगी वो आपकी इंजीनियरिंग छुड़ा देगी, वो आपको फिर कला की तरफ लाएगी। तो कई बार जिंदगी में उथल-पुथल भी होती है लोगों के अंदर। फिर धीरे धीरे इस प्रकार वो आपकी ज़िंदगी में परिवर्तन लाना शुरू करती है। और वो परिवर्तन बहुत बड़े परिवर्तन है जो आप किसी भी और तरीके से ला नहीं पाते। आप कोई गुरु भी कर लो, गुरु की संगत, और बहुत लंबी संगत के बाद कहीं गुरु आपको समझ सकता है कि वो आपको गाइड कर सके, बता सके आपको कि आपके लिए सही मार्ग क्या है। लेकिन आपकी चेतना को पहले दिन से पता है कि आपके लिए सही क्या है। जब चेतना आपका गाइड करती, सबसे अच्छा गुरु चेतना बनती है। और जब आपकी चेतना गुरु हो जाती है तो वो गुरु 24 घंटे आपके संग रहता है। यही इसी को साक्षी की साधना बोला गया। साक्षी की साधना वो नहीं है कि मैं आते जाते विचार को देखूँगा। अरे आते जाते विचार को तो हर आदमी जानता है, सबको मालूम है। एक चोर को मालूम है चोरी का विचार आ रहा है, चोरी रोक कहाँ पाता है? एक को मालूम है क्रोध का विचार आ रहा है, क्रोध रोक कहाँ पाता है? तो आते जाते तो सब लोग विचार को देखते हैं, लेकिन यदि चेतना जागृत हो तो वो आपके कर्मों की साक्षी है। साक्षी को पीड़ा नहीं होती। आप में दुख के विचार, आपने क्रोध के विचार को देखा, लेकिन फिर भी आप क्रोध कर गए तो आप में पश्चाताप आता है। लेकिन साक्षी अगर आपके अंदर है तो उसे कोई पश्चाताप नहीं आता। हो गया हो गया, क्रोध हो गया। कृष्ण से पूछो कि तुमने कत्ल करा दिए, तुम बड़े गंदे आदमी हो गए हो गए, कत्ल हो गए। मोहम्मद ने तलवार उठा ली, जीसस ने कोड़ा उठा लिया, हो गया हो गया। तो डिवाइडिंग माइंड नहीं आने देता। सबसे खूबी इस प्रयोग में मैंने जो देखी है, लोगों के अंदर डिवाइडिंग माइंड बहुत जल्दी भागता है, किसी तरीके के संदेह नहीं रह जाते, बहुत जल्दी भागता है। आप सालों के प्रयोगों में जो नहीं कर सकते, 20-25 दिन में आपको दिखने लग जाएगा कि क्या है। तो पहले तो ये तो हैं इसके फायदे। नुकसान जैसे मैंने बताया कि आप में एक तरीके से अशुभ चेतनाओं के प्रवेश हो सकते हैं। तो जैसे इसको ऐसे समझो, फॉर एग्जाम्पल, कई बार तुमने देखा होगा कि कुछ मित्र तुम्हारे ध्यान करने के लिए गए, फिर अचानक वो लौट के आए, वाले बकवास ध्यान यान, इससे अच्छा तो दारू पियो, मौज करो, क्या रखा ध्यान यान में, ऐसी बातें तुमने सुना हो। अब सोचो कि इससे पहले वो ये बातें नहीं कर रहे थे, इसके बाद वो ये बातें क्यों करने लगे। तो होता यह है कि जब वो डोर खुला तो अशुभ चेतनाएँ तो चारों तरफ मौजूद हैं, तो अशुभ चेतनाएँ प्रवेश कर जाती हैं, फिर वो कंट्रोल में लेती हैं। अब आप वहाँ से निकले, आपने जाके शराब पी, कुछ किया, तो ऐसी स्थिति में उन्हें मजा आया ना यार, ये वाहन ठीक मिला।
तो वो तुम्हारे माध्यम से उन्हीं चीज़ों को जीने लग जाते हैं जिन चीज़ों को तुम बच रहे थे, और फिर तुम्हारे पास बड़े अच्छे अच्छे तर्क हो जाते हैं, क्योंकि मन तुम्हारे दिमाग को सबसे अच्छा जानता है और मन पे अगर उनका कब्जा है तो वो तुम्हारे दिमाग को सबसे अच्छे पकड़ लेते हैं। जहां जहां फिर गड़बड़ होती वहां वहां वो रोक लगाते हैं। तो इस तरीके के नुकसान हैं, ऐसे बहुत सारे नुकसान हैं। जैसे मैंने कहा सबसे बड़ा नुकसान जीसस को जुदास ही भेज देता है, osho को शीला ही विरोध कर देती है, मुझे भी बहुत सारी शीलाएं मेरा विरोध करती हैं और बहुत सारे जुदास हैं जो मुझे बेचने पे लगे हुए हैं, क्योंकि मैंने सबसे ज्यादा खतरनाक प्रयोग में हाथ डाला। ये प्रयोग ऐसा प्रयोग है, मीरा <clears throat> जो कि भक्त है वो भी योग निद्रा की बात करती है, शिव जो कि तंत्र के प्रयोगों हैं, तंत्र उनका स्वभाव, वो भी योग निद्रा की बात करते हैं, बुद्ध जो कि योगी हैं वो भी योग निद्रा की बात करते हैं। तीनों ही आयाम वाले योग निद्रा की बात करते हैं। तो असली बात यह है, योग निद्रा स्टेशन की तरह है जहां से तुम्हें गाड़ी मिलती है आगे की। मतलब स्टेशन पे जो गाड़ी है वो चेतना है, वो तुम्हारी आत्मा है। तो वहां तक पहुंचने के सब साधन हैं। कोई योग से चल रहा है, साइकिल से, कोई तंत्र से चल रहा है, <clears throat> कार पे बैठ गया, कोई कह रहा हम भक्ति से जाएंगे, गुरु का हाथ पकड़ के सीधे रॉकेट में बैठ के। कहीं से भी तुम जाओ, तुम कितना भी तेज वाहन यूज करो, लेकिन तुमको पहले स्टेशन पहुंचना पड़ेगा। स्टेशन है योग निद्रा की अवस्था। अब मैंने सारे वाहन हटा दिए, मैं सीधे तुम्हें स्टेशन पे ले आया। मैंने मैंने खतरे ज्यादा उठाए। योग निद्रा घटती है बहुत लंबी साधना के बाद या फिर गुरु की संगत में बहुत लंबे समय रहने के बाद। गुरु की संगत में जो बहुत लंबे समय रहते हैं उन पे अक्सर योग निद्रा में नेगेटिव चेतनाएं अटैक करती हैं। इस बात को osho ने भी कहा है और सब जगह मिसाल है। मैं उनकी मिसाल इसलिए देता हूं क्योंकि मुझे सुनने वाले ज्यादातर आज वही लोग हैं। ये युग वो है कि निन्यानवे परसेंट लोग जो ध्यान से रिलेटेड हैं या इस दिशा में बढ़ रहे हैं वो कहीं ना कहीं osho को सुने हैं और प्रभावित हैं। इसलिए मैं मिसाल उनकी देता हूं, बाकी मुझे osho से इस तरीके का कोई लेना देना नहीं है। तो osho ने भी इस चीज को बड़ा स्पष्ट किया है कि जब कोई शुभ चेतना किन्हीं कार्यों में संलग्न होती है तो हजारों अशुभ चेतनाएं उस कार्य को बर्बाद करने के लिए एक्टिव हो जाती हैं। लेकिन कौन सी चेतना आपको सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचा सकती है? सबसे ज्यादा जो बड़ी अशुभ चेतना है वो आपको नुकसान पहुंचाएगी तो वो आपके सबसे निकट के लोगों को ही प्रयोग करती, सबसे निकट के लोगों को ही आपके खिलाफ एक्टिव करेगी। काम तो तभी खराब होता है। बाप बेटे की लड़ाई हो और कोई साइकिल छीन ले, जो आजकल चल रहा है, बात तो वहाँ खराब होती, चचा भतीजा ताऊ निकट के लोग ही मामला बिगाड़ देते हैं। तो ऐसी स्थिति में अशुभ चेतनाएँ बिल्कुल निकट के लोगों पे अटैक करती हैं। और निकट के लोगों पे अटैक करना जो अभी तक के होता रहा इतिहास में, जो भी बुद्ध पुरुष हुए, उनसे जो लोग सीखते थे, जो ध्यान ध्यान सीख के चले गए, प्रवचन सुन के चले गए, उन पे अशुभ चेतनाओं का कोई वो नहीं, क्योंकि वो द्वार ही नहीं खुला है। वो द्वार तो ऑलरेडी अशुभ चेतनाएँ उनके अंदर ही अभी बहुत सारे मन के रूप में शामिल हैं। लेकिन जहाँ द्वार खुला है, वो वो लोग हैं जो अपने गुरु की संगत में बहुत समय से रह रहे। जुदास ने बहुत लंबे समय जीसस का साथ दिया, शीला बहुत लंबे समय तक osho के साथ रही, और osho के साथ और भी और लोग जो बहुत लंबे समय तक साथ रहे और गहरी अवस्थाओं में पहुँचे, उन पे अटैक हुए इस तरीके की नेगेटिविटी फैलाने के लिए। ऐसे बहुत सारे नाम है, शीला तो एक फेमस नाम है। तो मैंने तो सीधे पंगा लिया, मैंने तो उनको भी योग निद्रा सिखाई जो दो तीन दिन के लिए आए थे, और उनको प्रिकॉशंस थोड़े बहुत बताए, उन्होंने वो भी नहीं माने, क्योंकि वो तो समझे दो तीन दिन में हो गई कहानी। ये मेरे एक देखने के ढंग रहे। तो ये सबसे बड़े खतरे हैं। अब इनसे बचे जाने के बचे जाने के उपाय मैं तुम्हें बताऊँ, फिर योग निद्रा का मैं तुम्हें एक छोटा सा प्रयोग बताऊँगा जो डेमो के रूप में होगा। पूर्ण पूर्ण प्रयोग मैं नहीं बताऊँगा इसमें। मैं तुम्हें अभी जो बताऊँगा, तुम मेरे पास हो तो मैं तुम्हें सब कुछ बताऊँगा, लेकिन जो दूर हैं उनको मैं डेमोज दूँगा केवल, क्योंकि पूरे प्रयोग से खतरे हैं, अभी पूरे प्रयोगों को नहीं संभाल पाएँगे। इसलिए पूरे प्रयोग मैंने निकट के लिए बचा के रखे हैं कि जो मेरे निकट आएँगे, जो मेरे साथ रह के कुछ दिन करेंगे, उनके लिए पूरे प्रयोग बताऊँगा। ये आगे चल के संभव होता जाएगा तो धीरे धीरे हम बताते जाएँगे, लेकिन अभी वो प्रयोग बताएँगे आपको डेमो के रूप में कि आपने पूरी जिंदगी ध्यान किया, 20-20 साल से आप ध्यान कर रहे हैं, आपको कुछ नहीं हो रहा, आप ये डेमो करके देखो, आपको खुद पता लग जाएगा क्या है। मुझ पे मालूम बड़े आरोप लगते हैं, बहुत लोगों ने मुझ पे ये आरोप लगाया कि स्वामी जी के पास जाओ वो अफीम वगैरह खिला देते हैं, इसलिए लोगों को बड़ा मजा आने लगता है उनके पास। तो भाई अफीम का खर्चा मैं करूंगा, ये गजब की बात है, है ना, और आदमी यहाँ खुद ही आ रहा है। तो ये ये जो आरोप हैं, मैं कहता हूं अपने घर करके देख लो, तुमको वही मजा आएगा, बिना अफीम के मजा आएगा। हम तो खर्चा है, मेरा खर्चा भी बचा, अफीम का खर्चा भी बचा, तुम अपने घर में ही कर लो। तो इस तरीके के मैं डेमो दे रहा हूँ तो वो बाद में दूंगा, क्योंकि वरना ये होता है कि अगर प्रसाद पहले बांट दिया जाए तो लोग प्रसाद लेके ही भाग जाते हैं, प्रवचन सुनते नहीं हैं। तो इसलिए प्रसाद आखिर में दिया जाता है, पहले झेलो हमें, इतनी देर झेलो, है ना, हमारी कम से कम थोड़ी टीआरपी बढ़ेगी कि हमको झेल रहे हैं। तो पहले हम प्रिकॉशन बता दें। प्रिकॉशन चार पांच तरीके के हैं। पहला प्रिकॉशन, आपको तीन दिन तक एक लोबान आता है, लोबान, लोबान जो जलाया जाता है, जिसकी धुनी दी जाती है।
लोबान, जी जी।
तीन दिन तक आपको अपने घर में लोबान की धुनी करनी है। तीन दिन तक लोबान की धुनी करी जाती है। उसका तरकीब है कि आपने शाम को धुनी करनी है। शाम को लगभग समय आपको ऐसे चुन लेना, मान लो जिस वक्त सूरज ढल रहा होता है तो बीच का समय चुनना है। तो बीच का समय वो आप अपना टाइम बना लो, घड़ी देख लो कि आपको ये समय करना है। तो तीन दिन वो होना जरूर चाहिए, ये बात भी प्रयोग है। तो उसमें लोबान को पहले आप खरीदें बाजार से, लोबान को बाजार से खरीद के आप अपने घर में सबसे पॉजिटिव स्पेस जो है आपके घर का, आप वहां रख लें। रखने के बाद तीन दिन तक आप शाम को नहा धो के, एक ही आदमी जो इसको करेगा वही आदमी नहा धो के उस धुनी को पूरे घर में कर दे, लैट्रिन बाथरूम तक में कर दे। कोई पूजा नहीं, कोई मंत्र नहीं करना है, सिर्फ उस धुनी को कर देना है। तो उस धुनी को तीन दिन तक करना है। पहला
स्वामी जी, लोबान ही क्यों? मतलब
इसके कारण है, समझते चलें एक एक चीज को। लोबान क्या करता है, जैसे मैंने कहा कि नेगेटिव एनर्जी मेरे पास आके जब आप प्रयोग करते हैं तो सबसे बड़ा फायदा यह है, यहां मैं नेगेटिव फोर्सेस आपको बिल्कुल परेशान नहीं करेंगी, क्योंकि वो बिल्कुल विलीन है यहां।
हम्म।
मेरे अनुपस्थिति में या मेरी उपस्थिति में, यहां पे जहां पे मैं रह रहा हूं, अगर मैं ना भी हूं तब भी फायदा करेगी। तो यहां पे वो नेगेटिव फोर्सेस नहीं है। तो वो नेगेटिव फोर्सेस जो हैं वो आपके घरों में खूब होती हैं। लोबान क्या है? लोबान एक ऐसा गोंद है, एक ऐसा जो कि पेड़ में जैसे रस निकलता है उससे पैदा होता है। हर तरीके के एनलाइटेड पर्सन ने अपनी उपलब्धि के साथ किन्हीं चीजों का वर्णन किया। जैसे नानक ने कहा कि परमात्मा नाद है, मोहम्मद साहब ने कहा अल्लाह की खुशबू है। तो जब उन्हें वो खुशबू आती थी नाक से, तो जब वो घूमते थे तो उनको एक जगह पेड़ मिला लोबान का। तो जब उन्होंने लोबान सूंघा तो उन्होंने कहा अरे यही वो खुशबू है
मिलती जुलती
जो बिल्कुल अल्लाह की खुशबू से मिलती जुलती है। लोबान जो होता है वो खास तरीके से आपकी हवा शुद्धि के काम आता है।
आपके घर में नेगेटिव फोर्सेस अगर होंगी तो आपके यहाँ उल्लू, ये सेनापति है, नेगेटिव फोर्सेस का सेनापति उल्लू, चमगादड़ ये उससे छोटे वाले, है ना, फिर आपको छुछूंदर, मकड़ियां, छिपकली, ये सब नेगेटिव फोर्सेस हैं। अगर आपके घर में ये पाई जाती हैं और आप लोबान जलाओ तो ये सब भाग जाएंगी, आपको कुछ नहीं दिखेंगी। अब आप कहोगे इनके दिखने से ये धुएं से भाग सकती हैं, तो आप और धुएं दुनिया भर के हैं, जला के देख लो, है ना, लेकिन लोबान से भागती हैं। तो नेगेटिव फोर्सेस हैं ये, ये छिपकलियां गंदी नहीं है, उल्लू गंदे नहीं है। जिस तरीके से हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं और पेड़ कार्बन डाइऑक्साइड लेके हैं, उसी तरीके से जो शुभ लोग होते हैं उनको शुभ चेतना के लिए पॉजिटिव फोर्सेस चाहिए, और ये जो होते हैं इनको नेगेटिव फोर्सेस में ही मजा आता है, इसलिए ये नेगेटिव फोर्स इनके लिए भोजन जैसा है। तो यदि आपके यहां भोजन नहीं है तो कोई रहेगा क्यों? तो असल में छिपकलियां नहीं भागती, ये सब नहीं भागती, असल में इनको भोजन की कमी हो जाती है। इनको भोजन की कमी होना ही इस बात का संकेत है कि आपके चारों तरफ नेगेटिव फोर्सेस नहीं है। जब नेगेटिव फोर्सेस नहीं है तो आपका एनवायरनमेंट कम से कम प्रिपेयर हुआ। तीन दिन तक करना चाहिए लगातार। वो इसलिए क्योंकि 24 घंटे के अंदर बहुत सी चीजें बदलती हैं पृथ्वी पे। तीन का बड़ा आंकड़ा है, वो लंबी चर्चा ना हो जाए इसलिए मैं इतना ही कह रहा हूं, तीन का बड़ा आंकड़ा है, तीन का बड़ा प्रभाव है। जैसे हथौड़ी भी मारते हैं तो आप नोटिस करना कि अगर आप सही से चोट करते हैं किसी कील को ठोकने के लिए तो एक पे एक तीन प्रहार तो हो जाते हैं। चौथा या तो देख के किया जाता है या बहुत कम होते हैं जो चार पांच छह सात आठ नौ दस, वो तो मैं बेवकूफ कहूंगा, वो तो सही में तीन ही प्रहार होते हैं। तो तीन प्रहार 24 घंटे में इस तरीके से, और जो व्यक्ति कर रहा है क्योंकि वो पॉजिटिव सोच के तहत कर रहा, आध्यात्मिक journey के लिए कर रहा, इसलिए उसकी पॉजिटिव सोच के साथ करना ही फायदेमंद है। इसीलिए एक ही व्यक्ति को करना चाहिए।
तीनों तीनों
ये नहीं है कि घर में का रामू काका तुम कर लेना, है ना, इसमें तो बाबूजी को ही करना पड़ेगा, रामू काका नहीं करेंगे। जिसको करना है उसको ही करना पड़ेगा। और पूरे घर के इसके लाभ हैं, कई तरीके के लाभ हैं। तो पहला तो आप इस तरीके से लोबान का प्रयोग कर सकते हैं जो कि आपको नेगेटिव फोर्सेस से बचाता है। दूसरी, दूसरी एक चीज है, वो है वजू।
वज़ू।
वजू, वजू मुस्लिम, ये भी मुस्लिम से आया है। वजू है इतने इतने हाथ, पानी से धोना, इतने इतने हाथ।
अच्छा। जी।
इसे करने से पहले इतने इतने हाथ, पैर घुटनों तक और चेहरा, ये तीन चीजें पानी से धो के जाना चाहिए। बिस्तर में जब ये प्रयोग आप करेंगे लेटने से पहले, तो इसको बिस्तर में जाने से पहले आपको ये करना पड़ेगा वजू।
वज़ू।
हाँ, वजू के भी कारण हैं। उनके कारण ये हैं कि ये एनर्जीज इन्हीं से रिलीज होती हैं, इन्हीं से निकलती हैं,
अच्छा।
हमारे पैरों की उंगलियों से, इनसे। और साथ साथ ये एनर्जीज का खेल हटा दो, इंद्रियों का खेल है।
हम्म।
हमारी इंद्रियाँ, नौकर है ना, नौकर एक बिना नहाए काम पे आए, एक नहा के काम पे आए, अंतर हो जाता है। जिस दिन नौकर से कहें कि आज यहाँ कुछ काम खास होने वाला है, आप सब अटेंशन होके पूरी ड्रेस में आइए, आप नोटिस करना जिस दिन आप उसको अटेंशन लगा देते हैं उस दिन नौकर ज़्यादा अच्छे से काम करने लगता है। तो जब आपकी इंद्रियाँ, ये असल में इंद्रियों के सेंसर्स हैं। देखो हमारी आंख, कान, नाक, मुंह, चार इंद्रियाँ, पांचवी इंद्री स्किन होती, लेकिन स्किन नहीं इंद्री, स्किन पूरी इंद्री नहीं है। इंद्री है जिनसे हम आभास करते हैं, मतलब ये ये स्किन नहीं है, ये इससे ज्यादा आभास नहीं करते।
हम्म।
आभास हम करते हैं पैरों से, गोबर में पैर पड़ जाए किसी, हम आंखें बंद करके चलें तो पैर आभास कर लेंगे कहाँ है, हाथ छू के हम आभास कर लेंगे कि हमारे निकट कौन है। और ये इंद्रियां सुन के, देख के, नाक से, इनसे आभास कर लेती हैं। तो जब हम इंद्रियों को शांत होने को कह रहे हैं, तो यदि हम इनके साथ इनको नहला के, इनको साफ करके और जाएंगे, हमने नहाने को क्यों नहीं कहा, रात का प्रयोग है, हम नहाने को कह सकते थे, जो नहा ले बढ़िया है, नहीं नहाए तो कम से कम वजू जरूर करे। जरूर कह रहा हूं, फिर ये नियम के साथ होना चाहिए। ये जितनी भी बातें बता रहा हूं इनमें से एक भी बात अगर नहीं मानोगे तो वो काम नहीं हो पाएगा जिसकी मैं बात करता हूं। अब ये बात हो सकता है कट्टरपंथी लगे कि ये तो थोप रहे हैं, थोप नहीं पड़ती है, कुछ तो करते हो ना, इतना हू हू कर लिया, सब कर लिया, तो इसमें क्या है। आपको तीन महीने में तीन दिन तो आपको लोबान करने हैं, तीन महीने में तीन दिन सिर्फ, नब्बे दिन में तीन दिन कह रहा हूं, नब्बे दिन पूरे हो जाए फिर तीन दिन कर लो, तो उससे आपकी वो बनी रहती है। आपको वजू करना है, ये वजू करना बहुत फायदेमंद है क्योंकि इससे आप रोज रात को साफ सुथरे लेटोगे जाके। इवन की हिंदू धर्म में बहुत से आप बाबा पूछो, उन्होंने कहा हमें हस्त वो हो जाता है, स्वप्न दोष हो जाता है, कुछ हो जाता है, तो वो उनकी पहली एडवाइस होती है हाथ मुंह धो के सोया करो। कहीं ना कहीं आपकी इंद्रियों में अशुद्धियां जो आती हैं उनको बचाने के लिए। तो आपको इस तरीके से इंद्रियों की देखभाल करनी है। दो, तीसरे नंबर आपको सफेद वस्त्र हो सके तो इस्तेमाल करने हैं, सफेद चादर इस्तेमाल करनी है।
सफ़ेद।
आपके बिस्तर पे सफेद चादर होनी चाहिए, सफेद वस्त्र हो बहुत फायदेमंद है। मेरे पास आके कैसे भी वस्त्र चल सकते हैं, लेकिन आपके घर में आपके सफेद वस्त्र होने चाहिए।
सफ़ेद।
सफेद कोई से भी कुर्ता पैजामा हो, गाउन हो, कुछ भी हो, सफेद वस्त्र हो, सफेद चादर।
सफ़ेद ही क्यों वैसे? सफ़ेद क्यों?
सफेद के पीछे कई रीजंस हैं। दो कलर ऐसे हैं सारे कलर्स में जो कि कलर नहीं है, एक ब्लैक एक सफेद। अब कलर नहीं है क्यों कहा, उसका कारण है, तुम तो कलाकार हो, चित्रकार समझ सकते हो।
हम्म।
सारे रंगों का जोड़ काला है और सारे रंगों का छोड़ देना सफेद। तो यहां तो आप सारे रंग छोड़ के ही तो प्रवेश करने जा रहे हो योग निद्रा में। आप लाल कपड़े पहनो तो कोई खास कलर आपसे रुकता है, लेकिन बाकी कलर प्रवेश कर जाते हैं। सफेद पहनो तो सफेद रिफ्लेक्ट हो जाता है, वो सभी कुछ रिफ्लेक्ट कर देता है, किसी को भी प्रवेश नहीं देता। इसलिए सफेद अच्छा है। मैंने जितने प्रयोग देखे हैं करके उनमें सफेद से सर्वाधिक लाभ हुआ है, तो इसलिए सफेद उसको पहनना पड़ेगा। तीन ये नियम हो गए। चौथा और एक ऐसा नियम जिस पे बहुत लोगों को आपत्ति सी लगेगी, लेकिन क्या करें, है तो है। चौथा नियम है, या तो मैं तुमको माला पहनाऊं, या तो मैं तुमको एक माला दूं जो कि माला धंधा जैसा लगेगी। मैं धंधा नहीं करना चाहता, माला के धंधे में शुरू नहीं करना चाहता। माला में कुछ हो सकता है, ऐसी चीजें होती हैं, कुछ लाभ है कि मैं उन चीजों की माला बना के दे सकता हूं कि वो आप पहन लो तो आपको बचाए रखती है। लेकिन माला से भी ज्यादा कारगर चीज ये होती है कि जिस व्यक्ति ने जिस चीज की खोज की होती है, इस नेचर की खासियत है, जहां से जो चीज पैदा होती है वो चीज सेंटर ऑफ ग्रेविटी होती है, वो केंद्र हो जाता है। मक्का केंद्र है, है ना, काशी किसी के लिए केंद्र है, जहां osho इनलाइटेड हुए वो केंद्र हो जाता है, जहां बुद्ध इनलाइटेड हुए वो केंद्र हो जाता है। तो जिससे जो चीज पैदा होती है, जहां पे पैदा होती है वो केंद्र होता है।
केंद्र।
योग निद्रा की खोज अगर मैंने की है, इस ये विधि जो मैं बताने जा रहा हूं ये कहीं पे किताबों में नहीं है, तो जो मैंने खोज की है तो उसका मैं सेंटर ऑफ ग्रेविटी हूं,
हम्म बिल्कुल।
है ना, इसलिए वहां पे मेरी उपस्थिति अनिवार्य है। अब क्योंकि मेरी सशरीर उपस्थिति सब जगह नहीं हो सकती, इसलिए ये वैज्ञानिक खोज भी हो चुकी है कि यदि वो फोटो भी लगा ले मेरा, यदि वो फोटो भी लगा ले मेरा, तो वो फोटो भी वहां पे मेरी प्रेजेंस का काम करता है।
वहाँ पे उनको लाभ बहुत बढ़ जाते हैं। अब बहुत से लोग हो सकता है ये कहें कि हम तो नहीं लगाते, ना लगाओ, लेकिन जिस व्यक्ति को, जिस व्यक्ति का फोटो लगाने से तुम्हें ऐतराज है, इसका मतलब है तुम्हें उसकी दी गई चीज पे भी संदेह है। यह साइकोलॉजिकल आधार बता रहा हूँ। और यदि किसी व्यक्ति की दी गई चीज पे तुम्हें संदेह है तो लाभ क्या खाक लोगे? अरे तुम पत्नी के साथ बिना मोहब्बत के सो जाओ तो तुम्हें वो आनंद कभी नहीं मिल सकता जो एक वैश्या के साथ भी मिल जाता है मोहब्बत में। तो सीधी सी बात है, ये चौथी शर्त भी बड़ी अद्भुत है और ये माननी पड़ेगी कि आपको उस कमरे में जहाँ आप ये प्रयोग करते हैं आपको मेरा फोटो लगाना पड़ेगा। भले ही बोरका पहना देना, एक पर्दा रख लेना, जब पापा आए तो फोटो डाल देना उसमें ऐसे, और दुष्ट आदमी मेरा फोटो तुम्हारे कमरे में करके आ रहा, वो चलेगा, लेकिन आप प्रयोग करते हैं तो वहाँ पे मेरा फोटो होना चाहिए। वैसे इतना कह दूँ कि यदि आप पापा से छुपाते हो तब भी 50% तो आपने संदेह कर ही लिया, 50% तो संदेह कर ही लिया, तो लाभ भी फिर 50% ही मानो। तो ये चार शर्तें हैं जिन्हें पूरा करना पड़ेगा। मैंने कहा मैं माला दे सकता था, मैं व्यवसाय के लफड़े में नहीं पड़ना चाहता। मैंने जब इन चीजों की खोज की थी तो मैं एक माला देना चाहता था, वो ऐसे ही काम करते जैसे कोई स्त्री किसी का मंगलसूत्र डालती है, एक प्रेम में, एक प्रेम में कि मैं इनकी याद में osho ने तुम्हें माला पहनाई, वो एक प्रेम है कि तुम उनसे जुड़े।
हाँ प्रेम होता है ये।
ऐसे में अगर मैं तुमसे कहता कि एक मैं तुम्हें माला पहना दूँ तो वो भी अच्छा था कि तुम अपनी छाती में दबा के रख सकते थे मुझे साथ में, लेकिन मेरे लिए बड़ी झंझट है, मुझे वो माला के लिए व्यवस्था करनी, वो सब फिर मैं लगाऊँ, फिर धंधेबाजी, फिर लोग यहाँ भिजवा दो, अमेरिका में भिजवा दो, कनाडा में भिजवा दो, ऑस्ट्रेलिया में भिजवा दो, तो भाई वो एक धंधा नहीं शुरू कर सकता। हाँ, आगे चल के ऐसा मैं बता सकता हूँ कि इस, इस तरीके का भाई कुछ लोग इकट्ठे हो जाएँ, वो ये करना चाहें तो वो भी हो सकता है, लेकिन आज की तारीख में उन्होंने, उन्हें मेरा फोटो लगाना पड़ेगा। जो भी ये करेंगे, नेट पे जो देख रहे हैं और ये करना चाहते हैं प्रयोग को, उन्हें मेरा फोटो भी इस्तेमाल करना पड़ेगा। और इन चार चीजों के करे बगैर यदि उन्होंने शुरू किया तो नुकसान जरूर होने वाले, बचेंगे नहीं। ये मैं उनको डरा नहीं रहा हूँ, उनसे निवेदन करके कह रहा हूँ कि प्लीज मत करना। फिर और विधियाँ कर लो, वो तमाशागिरी चलेगी, लेकिन ये विधि खतरनाक है। अभी आपको मालूम नहीं, एक स्त्री का रेप हो जाना इतना बुरा नहीं है जितना उन दिनों में रेप हो जाना बुरा है जिन दिनों में वो प्रेग्नेंट हो सकती है।
एक स्त्री रेप हो जाए बर्दाश्त कर जाएगी, लेकिन एक प्रेग्नेंट भी हो जाए उस रेपिस्ट से तो कितनी बुरी बात है। ये मैं बहुत कर्रे शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं। तो तुम ना करो ध्यान चलेगा, लेकिन कृपा करके इसे इस तरीके से मत करना कि तुम बहुत बड़े लफड़े में फंस जाओ। तुमको मालूम नहीं है अभी ये ये जगत बहुत सेंसिटिव जगत है। कितना ऋषि मुनियों ने समझाया था कि बच्चे के कंसीव के समय में भी बहुत चीजें ख्याल रखनी चाहिए, वो तो तुमने सीखा नहीं, अनाप शनाप बच्चे पैदा कर दिए। लेकिन कम से कम अपनी चेतना को तो शुद्ध कर लो, उसके साथ तो अनाप शनाप काम मत करो, कुछ भी करने लग जाते हो। तो ये चौथी चीज भी फॉलो करनी पड़ेगी। हाँ, मेरे पास आओ करने, यहां तुम्हें कोई फोटो नहीं लगाना पड़ेगा। हाँ, थोड़े बहुत पैसे तो मैं लूंगा, क्योंकि आओगे तो खर्चे, वो तो मेरा धंधा समझ सकते हो, तो इतना मुझे अधिकार है यार, इतनी खोज की थोड़ा बहुत धंधा का अधिकार है नहीं, एक आध तो रोल्स रॉयल मुझे भी खरीद लेने दो। बार बार कहता हूं यार, एक आध तो ले लेने दो मुझे, इसमें मुझे कोई आपत्ति नहीं, तुम मुझे धंधेबाज कह लेना, मुझे इसमें कोई आपत्ति नहीं। मैं जानता हूं कि तुमने आज तक कैसी मूर्ताएं की हैं, इसलिए तुमसे खुल के कह रहा हूं। मैं मूर्ता ऐसी कोई करने वाला नहीं, लेकिन फिर भी कह रहा हूं, अगर तुम्हें लगता है तो मैं स्वीकार कर लूंगा। तो इस तरीके से ये चार चीजों का पालन करके यदि आप करते हो तो कम से कम आपको वैसे नुकसान नहीं होंगे जो अभी तक होते आए। अब उस प्रयोग के बारे में बताऊं, बहुत सहज प्रयोग है, दुनिया में इतना सहज प्रयोग कभी हुआ ही नहीं। कोई म्यूजिक नहीं है, कोई टाइम बाउंडेशन नहीं है, कोई घड़ी रख के नहीं बैठनी, कोई कुछ नहीं। ये चार चीजें आपने कर ली तो रात में आप अपने कमरे में अपने बिस्तर पे जाएं, पत्नी पड़ोस में लेटी हो कोई दिक्कत नहीं, बच्चा पड़ोस में लेटा हो कोई दिक्कत नहीं। आप सरलता से इस पोस्चर में बैठें कि जब आपको लेटना पड़े तो कोई दिक्कत ना हो। सपोज दैट लेटना हो तो आप ऐसे लेट जाएं, बैठ गए, मतलब एक पोस्चर ऐसा आएगा इसमें कि आप नींद में चले जाओगे।
जी।
ये जो विधि है उसमें एक ऐसा समय आएगा कि आप नींद में चले जाओगे। तो क्या करना है, एक प्रयोग है सब्र का। लंबी कहानियां नहीं सुनाऊंगा, इस पर सीधे सीधे प्रयोग बताता हूं। प्रयोग यह है, अभी तक आपने किया ओम ओम बहुत बार किया और सब कुछ किया, इसमें है सब्र। सब्र एक ध्वनि है, यह भी एक ध्वनि है, और आप करके देखना ओम में ऊर्जा पैदा होती है एक बहुत फ्लो में, इसमें ऊर्जा पैदा होती है ताकत के साथ, इसमें ताकत के साथ पैदा होती है। तो इसका प्रयोग ऐसा है, सब्र, आप मुझे देखना, गौर से देखना मैं क्या कर रहा हूं। सब्र सब्र सब्र।
आपको लगा होगा तीन बार कहने के बाद चुप हो गया, लेकिन इसमें यह था कि मैंने तीन बार सब्र कहा, पूरी जोर से सब्र सब्र, आप मुझे साउंड सुनो, सब्र सब्र सब्र, और तीन बार कहने के बाद मैंने अंदर से सब्र बोलता रहा। इंद्री एक नहीं हिली, जुबान नहीं हिलेगी, मुंह नहीं खुलेगा, किसी के ध्वनि नहीं जाएगी, लेकिन अंदर सब्र चलता रहेगा। अब देखो, अंदर जो हम कृत्य कर रहे हैं उसका किसी इंद्री से कोई संबंध नहीं है। इंद्री से संबंध तब तक था जब तक हमने इसको चिल्लाया था, उसके बाद ये संबंध अतीन्द्रिय हो गया। जैसे ही आप ये सब्र को अंदर करेंगे ऊर्जा बढ़ेगी, लेकिन वो कहीं डिस्ट्रॉय नहीं होगी, क्योंकि डिस्ट्रॉय होने के लिए इंद्रियों का खुलना जरूरी है। मुंह खुलेगा डिस्ट्रॉय हो जाएगी, नाक से सांस फेंकोगे डिस्ट्रॉय हो जाएगी, सारी ऊर्जाएं डिस्ट्रॉय होती हैं। जब हम ओम बोलते हैं तो ध्वनि उठती तो है, लेकिन डिस्ट्रॉय होके वो हवा में बिखर जाती है। तो हवा को शुद्ध करने के लिए तो फायदा है ओम का, जैसे शंख बजा के करते हो, लेकिन बाकी ओम का तुम्हारे अंतर जगत में कोई फायदा नहीं है। ये बात बिल्कुल स्पष्ट हो जानी चाहिए सबको। तो सब्र जब हम अंदर करते हैं तो अंदर ही अंदर वो ऊर्जा आपको चढ़ती रहेगी, आपकी कोई इंद्री नहीं। फिर आप उसको करते रहिए, वो जितने भी लंबे चले, कोई घड़ी देखने की जरूरत नहीं, आप करते रहिए। इसे करते करते एक बार आप अपने आप ही थक जाओगे। वो, वो कुछ अंदर ही ऐसा होगा कि आपकी इंद्रियों के सारे कर्म छूट जाएंगे, स्वप्न जैसी कोई अवस्था आ नहीं सकती, क्योंकि आप बहुत ऊर्जावान होकर सोए हो। ज्यादातर नींद में लोग या तो थकान में जाते हैं या बोरियत में जाते हैं। थकान और बोरियत नहीं, ऊर्जावान होकर नींद में प्रवेश। और जैसे ही ऊर्जावान होकर तुम इसमें प्रवेश करोगे, अचानक ही तुम्हारी नींद की क्वालिटी बदल जाएगी। मैं फिर कह रहा हूं कि ये दुनिया का महज एकमात्र ऐसा एक अवस्था है। मैं ध्यान से भी आगे की बात कहता हूं, इसीलिए मैं इसको बियॉन्ड Meditation कहता हूं। ये ध्यान के भी पार है, क्योंकि ये आपको सीधे फेंकती है। बाकी में कर्म करते हो, बाकी में कैसेट खो गई तो नहीं कर पाते हो, टाइम नहीं है तो नहीं कर पाते हो, बीबी पड़ोस में लेटी नहीं कर पाते हो। मैं कहता हूं इसे तुम कभी भी कर सकते हो। बीबी लेटी उसे क्या मालूम तुम क्या कर रहे हो। और जब तुम दो चार दिन कर लोगे तो फिर सब्र भी जोर से बोलने की जरूरत नहीं, क्योंकि तुम्हें पकड़ में आ गया कि अंदर सब्र का साउंड हमें करना है। बीबी सो रही, बच्चा सो रही, तुमने अपना करा काम, सो गए। जैसे तंबाकू तुम यहां दबा के सो जाते हो, बीवी को पता ही नहीं चलती, ऐसे ही तुम अपने अंदर दबा के सो जाओ।
और सिर्फ तुम्हारे सो जाने मात्र से इस अवस्था में तुम्हारे अंदर वो परिवर्तन होता है जो तुम्हें कभी याद भी नहीं रहेगा कि कैसे हुआ। ये भी एक कारण है फोटो लगाने का। आपको मालूम है कि यदि आप किसी डॉक्टर के पास दवाई लेने जाओ और वो आपको डिस्क्रिप्शन लिखे और दवाइयां दे तो आपको उसका चेहरा याद रहता है, लेकिन जो डॉक्टर आपका ऑपरेशन करता है, आपकी जान बचाता है, उसका चेहरा आपको याद नहीं होता। क्यों याद नहीं होता? क्योंकि वो ऑपरेशन है बहुत गहरा। मैंने बहुत लोगों के जीवन में परिवर्तन लाया, वो अभी भी उनके परिवर्तन को तो देखते हैं, लेकिन कभी भी वो उसका श्रेय मुझे दे नहीं देते, क्योंकि मैंने ऑपरेशन किया। वो सोचते ये तो कुछ करवाते नहीं था, ये तो ऐसे करके सुला देता था। ये विधि विधियां और सारी भी हैं, इसके साथ कई सारी प्लस हैं। मैंने इसको सिर्फ डेमो के रूप में दिया, लेकिन डेमो भी आपको अकेले में नुकसान पहुंचा सकता है, इसलिए ये चार चीजें कह रहा हूं। यहां आपको ये चार चीजें नहीं करनी पड़ेंगी। यहां आप आए हो तो ये चार चीजों से नहीं गुजरोगे, यहां तो सीधे सीधे आप सरलता से जाओगे। और चीजें भी बता दूंगा, उसमें भी सरलता से जाओगे। तो ये भी एक कारण था कि आपको अगर जिसके माध्यम से चले हो, एक ग्रेटिट्यूड उसके प्रति पैदा होना जरूरी है, क्योंकि कभी अगर आप उलझ जाओ, कभी आपको कुछ गलत कुछ हो जाए, तो आपको याद आ सके कि इस आदमी के माध्यम से ये चीज आई थी, मैं इससे ही इसका गाइडलाइन ले लूं, इससे ही इसके पूछ लूं कि कैसे हम बचें। बहुत लोग हैं मेरे संग के जिनकी यात्रा बहुत अच्छी अच्छी हो जाती है, लेकिन थोड़े दिनों बाद अहंकार में पड़ने लगते हैं, कुछ और चीजों में आ जाते हैं, कहीं गलती कर जाते हैं, छोटी सी गलतियां नहीं मानते। आज क्या है यार, एक दिन नहीं धोया, एक दिन वजू नहीं किया, आज ठंड बहुत लग रही थी नहीं किया। यार तुम ठंड से बच सकते हो, गर्म पानी करके कर लो, या फिर प्रयोग ही मत करो। लेकिन इसको आप लगातार करें। सोते आप हैं, हम आपका एक्स्ट्रा समय नहीं मांगा, हमने आपसे तीन दिन के शिविर नहीं मांगे, हमने आपसे कोई फीस नहीं मांगी। आप सोते रोज हो, आप कर सकते हो। आप कोई भी काम एक्स्ट्रा नहीं कर रहे हो इसके लिए, आप सिर्फ सो तो रहे ही हो ना, कोई भी काम आप एक्स्ट्रा नहीं कर रहे हैं। और इस चीज से सहज आपके जीवन में जो रूपांतरण आएगा, निश्चित ही जो आज इसको देखेंगे, तीन दिन के बाद वो उसको शुरू करेंगे। अगर जिस तरीके से मैंने बोला है, तीन दिन के बाद वो शुरू करेंगे और वो खुद परिणाम देख लेंगे बीस इक्कीस दिन में कैसे जीवन बदलता है। उनके दूर रहने के बावजूद उनके जीवन बदलेंगे। मैंने खुद देखा है बहुत लोगों के जीवन बदलते। अरे इस प्रयोग के बाद तो मेरा जीवन बहुत बदल गया।
इस प्रयोग से पहले मेरे जीवन में ही बहुत तरीके की ऐसी कमियाँ मुझे लगती थी कि मैं कुछ करना चाह रहा हूँ, कर नहीं पा रहा हूँ। बहुत सी चीज़ें कमियाँ लगती थी, प्रयास जैसे करने पड़ते थे। लेकिन इस प्रयोग को मैं करवाना शुरू किया जब से लोगों को, मेरे खुद के जीवन में बड़ा परिवर्तन आया। ऐसा लगता है कि जैसे गॉड कह रहा है कि तुम ठीक रास्ते पे आ गए, अब तुम ठीक हो, अब मैं तुम्हारा देखता हूँ। देखो, वो तंग तुम्हें कब करता, तुम्हारी जिंदगी में परेशानियाँ कब पैदा करता? तुम्हारी जिंदगी में परेशानियाँ तभी पैदा होती हैं जब तुम गलत रास्ते चलते हो। सीढ़ी पे सही चढ़ोगे तो तकलीफ किस चीज की, गलत चढ़ोगे तभी तकलीफ है। तो तकलीफ अगर है, इसका मतलब कुछ गलती कर रहे हो, कहीं पे कोई भूल हो रही, तुम समझ नहीं रहे हो, वो बार बार तुम्हें चेता रहा है, गलती बार बार तुम्हें दुख दे रहा है, तकलीफें दे रहा है। तो मेरे जीवन में भी बहुत सी इसके बाद बिल्कुल अजीब से बैलेंस हो गया मामला। हाँ, ये ज़रूर थी कि मैं तो अच्छा देने की तरफ प्रयासरत था, कुछ लोग अच्छा लेना है, क्योंकि देना और लेना दो मिक्सअप काम है। अगर लेने के लिए आप वैसे तैयार नहीं हो, जबकि मेरे संग के बहुत बहुत लड़के बहुत समझदार और बहुत अच्छे स्तर पे पहुंचे, मैं खुद उनको याद करता हूं, मुझे प्यारे हैं वो, लेकिन कुछ भूलों के कारण जो हो गई हैं, मैं बस अब प्रतीक्षा करता हूं कि शायद किसी दिन वो फिर से सुधार हो जाए, किसी दिन उन्हें समझ आ जाए, किसी दिन वो फिर से वो गाइडलाइन ले सकें जिससे बचा जा सकता है। तो journey फिर होती है। और वो तो मुझे गाली दे सकते हैं, मैं तो गाली भी नहीं दे सकता। वो मुझे बुरा कह सकते हैं, मैं तो बुरा भी नहीं कह सकता, क्योंकि मुझे पता है कि तुम जो आज मेरा बुरा भी कर रहे हो वो तुम तुम्हारे कारण कर ही नहीं रहे हो। लड़ाई तो मेरी किसी और से, लड़ तो मैं आपके मन से रहा हूं, आप, आप बेकार में बुरा मान रहे हो। बात ऐसी हो गई है कुछ कि लड़ तो मैं आपके मन से रहा हूं और आपको लग रहा है कि मैं आपसे लड़ रहा हूं। भाई जितनी लड़ाई है वो मन की लड़ाई है, तो मन की लड़ाई को आप पर्सनली मत बनाओ। और शायद अगर ये वीडियो उन तक पहुंचता है तो उन सबको भी जानने समझने के मौके मिलेंगे कि कहीं कोई भूल हुई है, मुझसे बात कर सकते हैं। मेरा द्वार हमेशा उनके लिए खुला था, खुला है, खुला रहेगा। वो, वो, वो गाना फिर से सुना दूं कि नज़र में सितारे दो चमके ज़रा, बुझाने लगी आरती का दिया। जब अपनी नज़र में ही गिरने लगो, अंधेरों में अपने ही घिरने लगो, तब तुम मेरे पास आना प्रिय, मेरा दर खुला है, खुला ही रहेगा तुम्हारे लिए। बस इतनी सी चीज़।